हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वलकम फ्रेंट्स अलफद्यन पर विज्वल बेसिक में स्टार्ट करते हैं आज हम लूपिंग कंसप्ट से जो की बेस है लूपिंग से रिलेटिड यहां पर आने वाले वीडियो में हम और भी प्रोग्रामिंग देखने वाले हैं हमने बहुत सारे कंट्रोल्स के बारे में सी है और अब थोड़ा सा हम टूटोरियल में प्रोग्रामिंग स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें पहले स्टार्ट कर देते हैं लूप से लूप के बाद हम इसमें कंडिशन मिक्स कर देंगे और उसके बाद एरे श्ट्रिंग से रिलेटिड कुछ प्रोग्राम सीखेंगे क्य do while loop का हम इस्तेमाल करते हैं अगर आपने कोई programming सीखी है तो आपको अच्छे से यह पता होगा कि यहाँ पर looping concept में three loops आपके use होंगे four while and do while तो यहाँ पर जो हमारा step है पहले हम four loops से start करते हैं हम एक button draw कर लेते हैं command button जिस पर हम caption change कर देते हैं और इसका caption देते हैं print one two twenty it means कि जब भी हम इस button पर click करेंगे तो form पर one two twenty की counting display हम कराना चाते हैं तो आपको क्या करना है double click कर देना है और इस command की click पर हमें जो code करना है वो हम पहले से उपर variable declare कर लेते हैं dim से हम variable declaration कर देते हैं dim i as a integer हमने declare कर दिया है और starting जो हम करते हैं for i variable में one two जहां तक हम चाते हैं suppose हम 10 तक चाते हैं तो one two ten यहां पर एक order होता है step का जिससे हम increment कितना करना चाते हैं अगर हम नहीं भी देंगे step one तो by default automatically one by one का increment वो ले ले लेगा लेकिन हम step हम दे देते हैं two का या three का तो फिर उस skip order में वो display होगा वो सभी चीज़े हम देखने वाले हैं यहां पर हम सीधा कर देते हैं print और print को जब हम define कर देंगे उसके बाद हम next keyword का use करेंगे इसका मतलब पहले number हमारे display होगा one print होने के बाद next संख्या जब हमारी आएगी two three four वो जब तक आती रहेगी जब तक हमारा loop है वो 10 तक नहीं आ जाता अब हम इस program को run कर देते हैं और run करने के बाद इसको form को बड़ा कर देते हैं print one to twenty पे जब हम click करेंगे तो यहां पर हमने print के अंदर कोई variable नहीं दिया कि क्या print हम कराना चाते हैं तो हमें क्या करना है print के बाद देज़ेना है जो variable की value हम दिखाना चाते हैं print i और फिर से run कराते हैं program को बड़ा करने के बाद form को बड़ा करने के बाद हम जैसे ही click करेंगे यहां आप देख पाएंगे हमारी counting को अगर हम property से जो form की property है उसके अंदर से यहां पर इसका font color या font size जो भी हम देना चाहें वो set कर सकते हैं कि already जो हम define कर रहे है code पे वो किस font में display हो यहां से हम program को font देने के बाद फिर से run कराते हैं और print पे click करते हैं आप देख पाएंगे 1 to 10 के counting यहां पर display हो रही है अब इसी चीज को अगर हम दुबारा से देखें step 1 की जगए 2 देने पर तो run कराने पर आप देख पाएंगे 13579 इस means कि आपका जो भी order number है वो display हो रहा है एक से लेकर 10 तक हम चाहें तो यहां पर condition भी define कर सकते हैं और चाहें तो step order भी set कर सकते हैं अभी condition भी हम check करेंगे लेकिन फिलाल हम देख रहे हैं looping के बारे में और यहां पर अगर हम start कर देते हैं नमबर 2 से तो फिर जो skip order है run कराने पर वो दिखाई देगा 246810 अगर हम यहां पर semi-colon का इस्तमाल करते हैं print के अंदर तो फिर उस case में क्या होगा कि वो horizontal display में show होगा यानि कि line break नहीं होगा one by one नहीं होगा semi-colon का मतलब है एक ही line में वो सारी की सारी display होगी अब हम एक छोटा सा example ले लेते हैं कि input box हम यहां पर define करेंगे और जो भी उस box में हम value डालेंगे उसकी multiplication होकर यानि कि उसकी table एक तरीके से हमेश्य होगी तो एक variable जो हमने define करा है यहां पर हम input box ले लेते हैं और यहां पर user defined message डाल देते हैं enter number for print table और जो number हम डालेंगे उसमें से integer part ही हमारा है तो well हम keywords पहले देख चुके हैं जब हमने पहला program देखा था जब हम text box से value निकाल रहे थे तो यहां पर हमें जो i का loop चलाना है एक से लेके 10 तक का चलाना है और print कर देना है i into a इसका मतलब क्या है कि हमारा जो भी loop का number है 12345678910 ए में जो भी हम value डालेंगे उससे multiplication होके वो show होगा अब सीधा इस program को run कर आके देखते हैं और यहां पर हम थोड़ा अपना message बदल सकते हैं print table इसको हम अभी बात में बदल देंगे यहां पर सीधा हम run कर आते हैं suppose हम 13 number डालते हैं आप देखेंगे 13 का table form पे आ चुका है तो input box हमारी command होती है जिससे हम run time पर automatically input box define करके value उठा सकते हैं चाहें तो यह काम हम text box के जरीए भी कर सकते हैं otherwise आप चाहें तो input box का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो इस तरीके से looping concept में आपने देखा किस तरीके से आप message को display करेंगे आगे आने वाली वीडियो में हम do while loop और while loop दोनों को clear कर देंगे और उस कुछ programs भी सीखेंगे conditions के साथ तो आज की वीडियो में इतना ही बाकी के अपडिशन के लिए आप कर दो आप